अब जाए अब लेकुम स्टुडेंट्स मेरा नाम अली रजा है हमारी एक एडमी स्पिरट प्रिप्रेशन ने एक चैनल लाँच किया यूट्यूब पे स्टुडेंट्स में हैंडल करूंगा जी आपका बायलोजी का सुटुडेंट्स जिस तरीके से आप एक लास से पास आउट होकर मैट्रिक में आये तो आपने अब्सर्ब किया होगा एक बहुत बड़ा चेंज आता है यानि स्टुडी पैटरन में मेहनत के लेवल पे बहुत ह लेवल का चेंज आता है बिलकुल इसी तरीके से जब आप मैट्रिक से निकल कर आगे आएंगे एक उससे भी बड़े लेवल का चेंज आएगा यानि अकसर ना लोग यह कहते हैं सुडेंट्स के बेसिकली क्योंकि यह दोनों बोर्ड की क्लासिस हैं तो यह दोनों का पैटर मिलता है मैट्रोग और फसी का लेकिन इनमें मेहनत के लेवल का पैटर्न डिफरेंट है मेहनत बहुत ज्यादा है फसी के अंदर क्योंकि सब्जेक्ट की डिस्क्रिप्शन ज्यादा है इन्ही नंबरों की बेस पर आपको एडिमिशन मिलेगा जी मैडिकल यूनिवस्टी मे जहां तक मेरे सब्जेक्ट की बात है जी बायलोजी सब्जेक्ट की बात है अब जिन बचों ने प्री मैडिकल प्री मैडिकल च्वाइस किया जिन बचों ने उनके लिए बायो बेसिक सब्जेक्ट है क्योंकि उन्होंने इसी सब्जेक्ट को लेकर आगे जाना है प्री बाइलोजी और मैथ ठीक है स्टुडेंट्स अगर हम बाइलोजी को देखते हैं तो बाइलोजी फस्ट यहर में हमारे पास तक्रीबन 14 चैप्टर्स एंस इन 14 चैप्टर्स की डिटेल हमने पढ़ नहीं है ठीक है वो पढ़ेंगे आइससा हम स्टार्ट करेंगे लेकिन अगर सबसे पहले मैं आपको बाइलोजी का पेपर पैटर्न पर लेकर आओं कि बाइलोजी का पेपर पैटर्न क्या होता है तो अगर हम बाइलोजी के पेपर पैटर्न पर आ जाते हैं तो टूटल माक्स होते हैं हमारे पास 85 ठीक है इन में अब्जेक्टिव यानि MCQ आपके कितन इन MCQs not from exercise ये बात याद रखियेगा students ये बात याद रखियेगा कि MCQs exercise में से नहीं आते हैं अक्सर बचों के जेन में ये बात होती है कि MCQs आगे ये अक्सरी को आएंगे ये लेकिन students ये आपने बात को follow करना है कि बायों के अंदर especially यही चीज है जो इन्हें बहुत जाला स्पेसिफिक बनाती है कि इनके MCQ जो है ना बच्चे वो हमेशा आएंगे उसमें से आपके जो बुक का एक चैप्टर है उसके इंसाइट से आएंगे थोरोली आपको पढ़ना पड़ेगा जबकि अगर हम देखते हैं सब्जेक्टी प तो कितने हो गए जी टूटल मार्ग हमारे पास 44 मार्ग हो गए जब कि extensive questions हमारे पास आते हैं जी तीम हर extensive questions 8 marks का होता है तो total कितने हो गए 24 marks इसमें मैं एक और वज़ात कर दूँ कि हर question के parts बने होते हैं आप लोगों को better idea होगा A और B, A part भी 4 marks का होता है, B part भी 4 marks का होता है तो total marks कितने हो जाते हैं हमारे पास 8 ठीक है तो हमारे पास जो paper pattern है वो कुछ इस तरीके से हैं कि 17 marks के आपको MCQs आएंगे और MCQs exercise में से नहीं होंगे या आपके chapter के insight में से होंगे mean आपको chapter thoroughly study करना पड़ेगा subjective परा जाएं short questions और extensive questions short questions 22 आपने attempt करने है 44 marks के और long question तीन आपने attempt करने है each question carry 8 marks total कितने हो गए जी 24 marks ये फर्दर analyze करने की बात ये है कि हर question के अंदर parts बने हुए है यानि A और B parts हर part 4 marks का है तो एक question 8 marks का होता है तीन आएंगे 3 को 8 से multiply कर लें तो कितने हो गए जी 24 अब अगर आप लोगों से मैं पूछूँ कि इन तीनों चीजों में से यानि हमारे पास mcqs है short है और extensive questions है कौन सी चीज ऐसी है जो सबसे ज्यादा important है तो अकसर बच्चों का point out होता है extensive questions ठीक है कि long question को attempt करना बहुत important thing है long question attempt कर लें लेकिन ये बहात गलत है बच्चे आपका paper जो define करती है जी चीज़ आपके paper को define करती है वो हैं जी आपके short questions ठीक है जिस बच्चे ने बायों के अंदर short questions ही तरीके से attempt कर ली जी student ने उसका paper बेहतरीन तरीके से presentation के साथ examiner को पतासर करता है जी ये बच्चा बहुत लाइक है यानि वो आपको आगे बताएंगे कि आपने short questions किस तरीके से attempt करना है लेकिन ये बात करने का मकसद ये है students कि आपका focus कभी भी distract नहीं होना चाहिए किस चीज़ से short questions है कुछ students कहते हैं जी हम long question वाले chapter अच्चे तरीके स बनाते हैं तो हमने short questions पर ज्यादा focus करेंगे अपने lectures के दौरान extensive पर भी करेंगे लेकिन short questions पर हमारा class score पर focus बहुत ज्यादा होगा आपने पढ़ते वक्ते हैं ये ख्यार लखना है short questions को attempt कैसे करना है solve कैसे करना है students next चीज़ जो मैं आपसे discuss करना चाहता हूं इस introduction lecture के हम उस तरीके से marriage नहीं करेंगे हमारे पहले lectures जो होंगे वो start होंगे हम start लेंगे course का start करेंगे जी chapter number 3 से course का हम start करेंगे chapter number 3 से ऐसा क्यूं है बच्चे किसी भी चीज़ को start start में लेकर आना यह सबसे एक important चीज़ होती है student जब भी आप किसी चीज़ को start करना start अच्छा करने ना तो वो चीज़ बहुत अच्छे तरीके से आप उसे complete करते हैं तो अगर हम first chapter से start करते हैं तो first chapter में कुछ चीज़ ऐसी है जो students को कही दफ़ा बहुत की तरफ ले जाती है जिसकी वज़ा से students का ध्यान distract हो जाता है तो हम chapter number 3 से start करेंगे बहुत simple chapter है easy है एक small chapter है जल्दी लिए आपका knowledge है लेकिन first year की bio बहुत ज्यादा important आप यह कहलें कि यह डरने वाली बात नहीं कि बहुत ज्यादा difficult है बाहर से कुछ नहीं आएगा जो कुछ भी आएगा बुक के insights से आएगा लेकिन मकसद बताने का आपको यह है कि अब आपको मेहनत का level जो है ना matter के मकावल में double करना पड़ेगा क्योंकि quantity और quality दोनों ही चीज़ें इंकरीद हो जाती है FSE के अंदर FSE आप से दोनों चीज़ें डिमांड करती है दोनों चीज़ें कैसे आप एक तो ज्यादा time दें यानि अपने study को time ही ज्यादा करें quantity ही ज्यादा करें और दूसरी चीज़े के quality भी ज्यादा होना चाहिए हमारे चैनल पर जो लेक्टर्स होंगे उनका मकसद सिरफ यह नहीं होगा कि आपको रटे लगवान है उसका मकसद यह भी होगा कि आपके concepts clear करने है क्योंकि आप लोग को पता है कि आपने FSE के बाद follow करना है जी mcat को mcat में आपके concept का level बहुत हाई हो होंगे यह बात याद रखेगा कि mcqs exercise वारे नहीं होंगे यह book के chapters के insights से आएंगे इसका मतब है कि आपको chapters को thoroughly read करना पड़ेगा ठीक है subjective portion में आ जाए तो short questions होंगे और extensive question short question तकरीवन 22 attempt करने होते हैं आपने जो कितने बन जाते हैं जी 44 marks के और extensive question जी हम 3 attempt करते हैं paper के अं हर question 8 marks का होता है तो total कितने होगे जी 24 marks हर extensive question में आगे further parts बने होते हैं A और B हर part कितने marks करी करता है जी 4 marks तो total एक question कितने marks का हो जाता है जी 8 marks का और एक important बात कि हम chapter number 1 से start नहीं करेंगे हमारे जो next lectures होंगे वो किस chapter से होंगे chapter number 3 से होंगे अपना ख्यार रखेगा अला हाफि शुक्रिया